जाऊ आता है और बोलता है, शाने क्या तुम मुझसे नाराज़ नहीं हो? शाने बोलता है हाँ मैं थोड़ा सा पहले एग्रेसिव था, लेकिन उसे तुम अपने दिल पे मत लो। दोनों तैयार हो जाते हैं एक दूसरे को अपने कांटेक्ट लिस्ट में ऐड करने के लिए, क्योंकि पिछली बार शाने ने जाऊ को अपने कांटेक्ट लिस्ट में ऐड करने से मना कर दिया था। पर उसी वक्त शाने को लगता है कि उसे एक सवाल पूछना चाहिए, तो वो ज़ोऊ को कहता है कि ज़रा एक सेकंड रुको, मुझे तुमसे कुछ पूछना है। शाने कहता है कि मैं तुम्हारे घर जब आया था तो मैंने बहुत सारे डॉल्स को टूटा हुआ देखा था, लेकिन वो कैसे टूट गए, वो बड़ा ही अजीब था। तो जाऊ को बड़ा ही ऑकवर्ड लगता है और वो कहता है कि जब वो इस घर में शिफ्ट हुए थे तो उन्होंने पेंटिंग कराई थी, तब से वो डॉल्स वहाँ पर टूटे हुए पड़े हैं और उसे जो है घर साफ करने का मौका नहीं मिला, जिसकी वजह से उसने उस उन डॉल्स को एक कमरे के अंदर भर के ऐसे ही रख दिया है। तो शाने पूछता है कि फिर वो डॉल्स इस तरीके के क्यों दिखते हैं, इतने स्केरी? तो जाओ बोलता है कि वो इसलिए ऐसे दिखते हैं क्योंकि शिफ्टिंग के समय में वो टूट गए थे। तभी शाने पूछता है कि तुमने अपना जो सब्जेक्ट था स्कूल में वो तुमने आर्किटेक्चर से बदला था क्या? तो जो बोलता है हाँ मैंने अपना सब्जेक्ट बदला था। तभी शाने को लगता है कि यहाँ कुछ गड़बड़ है, तो वो बोलता है कि यदि जो तुम कुछ मुझे नहीं बताना चाहते हो तो कोई बात नहीं, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि तुम मुझे हर बात बताओ। तो जो बोलता है कि मैंने उन गुड़ियाओं को नहीं तोड़ा। शाने सोचता है कि किसी और ने उसकी गुड़िया को तोड़ दिया और हो सकता है कि कोई जो को बुली कर रहा होगा। वैसे भी जिन लोगों को गुड़ियाओं से खेलने का शौक होता है उन लड़कों को दूसरे लड़के कई बार बुली भी करते हैं, क्योंकि कोई भी लड़का गुड़ियों के साथ खेलता नहीं है। तभी शाने सोचता है कि मुझे पहले गलत महसूस हुआ था, मुझे लगा कि ज़ोऊ को गुड़ियाओं से कुछ अजीब ही प्रेम है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसलिए शाने उसको अपने मन में सोचते हुए बोलता है कि शायद मुझे तुमसे अपोलॉजी करना चाहिए था। तो ज़ोऊ बड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि शाने तुम्हें क्यों मुझसे अपोलॉजी करना चाहिए था। तब शाने बताता है कि मुझे इसलिए अपोलॉजी करना चाहिए था क्योंकि पहली बार जब मैं तुमसे मिला था तो तुम्हारी नाक में से खून निकल रहा था और मैंने तुम्हें कहा था कि मैं तुम्हें हॉस्पिटल ले जाऊंगा, लेकिन मैं तुम्हें हॉस्पिटल नहीं ले जा पाया और मैंने तुम्हें बीच रास्ते में ही छोड़ दिया। तो ज़ोऊ बड़ा खुश हो जाता है ये सुन के। तो वो ज़ोऊ शाने को बोलता है तो क्यों ना तुम अपनी माफ़ी के रूप में आज मेरे घर आके रहो रात में। तो शाने बोलता है कि तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि तुम कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हो।
तभी उनके क्लासरूम की बेल बजती है। तो जाओ बोलता है कि तुम कितने बजे तक अपने काम से फ्री हो जाओगे? तो शाने बोलता है कि मुझे आज आफ्टरनून में कुछ काम है और मैं जल्दी फ्री नहीं हो सकता हूँ। तो शाने बोलता है कि मैं तुम्हें लेने आ जाऊँ? तो जो जो उसको मना कर देता है कि तुम्हें आने की ज़रूरत नहीं है। तभी वहाँ पर उनकी Drama असिस्टेंट जो होती है, जिसका नाम फूली है, वो आती है और शाने को बोलती है, हाय शाने, हाय जो। तो शाने एकदम से चौंक जाता है क्योंकि उसे उम्मीद थी कि कोई उसे लड़की के कपड़ों में पहचान नहीं पाएगा। तभी वो जो असिस्टेंट है Drama की फूली, वो बोलती है कि शाने तुम बड़े अच्छे लग रहे हो लड़कियों की ड्रेस में, लेकिन तुमने Drama क्लब में लड़कियों की ड्रेस पहनने से मना कर दिया, जबकि तुम जानते हो कि तुम लड़की की ड्रेस में कितने अच्छे लगते हो। तो शाने अपनी आइडेंटिटी को छुपाने के लिए कह देता है कि अ, अ, मैं जो हूँ वो शा, शाली शाली हूँ जो शाने की बहन है, मैं शाने नहीं हूँ करके। तो फूली बोलती है लेकिन ये बहुत ही अजीब है क्योंकि जो तुम हो वो बिल्कुल शाने की तरह दिखाई देते हो और शाने ने हमारे ड्रामे में लड़की का रोल प्ले करने से मना कर दिया, लेकिन ये अजीब बात है कि तुम जाओ के साथ घूम रहे हो करके। और इससे भी ज़्यादा कंफ्यूजिंग ये है कि तुम लड़कियों के क्लोथ में बहुत ही सुंदर दिखते हो। तो शाने बोलता है जो अभी लड़कियों के क्लोथ में अपनी बहन की भूमिका निभा रहा है, जो कि उसकी बहन का नाम शाली है, वो बोलता है कि मैं और मेरी बहन एक जैसे दिखते हैं, लेकिन कोई प्रॉब्लम यदि मेरे भाई से रिलेटेड है तो ये उसका प्रॉब्लम है, यदि वो Drama में काम नहीं करना चाहता तो ये मेरा प्रॉब्लम नहीं है, आपको उसी से बात करना चाहिए। और वो बताता है कि शाले, शाली, शाली और मैं दोनों ट्विंस हैं। तो फूली कहती है यदि ये ट्विंस, आप दोनों ट्विंस हैं तो जो मैंने तुम्हारा फोटो लिया यदि मैं Drama क्लब में भेज दूं, देती हूँ तो इससे कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा तुम्हें। तभी फूली का फोन जाओ छीन लेता है और कहता है कि तुम दूसरों की फोटो लेके उनकी पर्सनल चीजों का दुरुपयोग कर रही हो, बिना किसी से पूछे किसी की फोटो नहीं लेनी चाहिए। तो फूली कहती है कि यदि तुम लोग मेरे Drama में मेल और फीमेल का प्ले करने के लिए तैयार हो जाओ तो मैं किसी को भी कुछ नहीं बताऊंगी कि तुम दोनों रिलेशनशिप में हो। और ऐसा कह के फूली जाओ से अपना फोन वापस छीन लेती है। तभी शाने बोलता है जो लड़कियों के कपड़ों में है और जोहू की गर्लफ्रेंड बन के घूम रहा है फिलहाल, वो बोलता है कि मैं सच में ए, जो शायन है, मैं उसकी बहन हूँ, मैं आपको इसमें हेल्प नहीं कर सकती। यदि आपको ये फ़ोटो किसी को भेजना है तो आप कहीं पे भी इस फ़ोटो को भेज सकते हैं, लेकिन यदि मेरे भाई की इमेज को आप इस तरह ख़राब करेंगे तो मेरे से कोई बुरा नहीं होगा। तभी फूली कहती है, ये सब तुम्हारे भाई का ही किया धरा है, क्योंकि यदि उसने लड़कियों के कपड़े पहनने से मना नहीं किया होता तो ऐसा नहीं होता, लेकिन मैं इसके लिए आपसे अब और क्या बोल सकती हूँ। तो शाने बोलता है, मैं अपने भाई की बिहाफ में आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो फूली पूछती है, क्या शाने को पता है कि आप दोनों रिलेशनशिप में हैं? तो शाने और ज़ोऊ एक दूसरे को देखने लगते हैं और फूली कहती है कि मुझे पता है कि तुम दोनों ने क्लास के बाद एक दूसरे को हग किया था, तो तुम लोग कपल्स ही हो गए। तो शाने सोचता है कि ये इस फूली को कुछ और काम नहीं है सिवाय यही सब गॉसिप करने के। जाऊ कोशिश करता है कि किसी तरह से वो इस मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करे, तो और बोलता है कि एक्चुअली फूली मैं और शाने जो है, मतलब जो शाने अभी लड़की की ड्रेस में है उसके लिए बोलता है कि मैं और जो शाने हैं वो एक्चुअली बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं है, लेकिन उससे पहले ये बोल सके उतनी देर में शाने बोल देता है कि हमने अभी अभी एक दूसरे को डेटिंग करना चालू किया है। तो फूली बोलती है, ओह अच्छा, फिर क्या तुम मेरे ड्रामे में अपने भाई की जगह में जगह लेकर रोल प्ले करना चाहोगे क्या, और उसमें मैं मेल लीड का रोल ज़ोऊ को दे दूंगी करके। तो शाने फिर भी मना कर देता है कि नहीं, हम लोग बिजी हैं, हम ये रोल नहीं कर पाएंगे, और वो और ज़ोऊ को अपने साथ खींच के उस जगह से ले जाता है। वो एक पार्क में पहुंचते हैं एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए। तभी शाने रुकता है और ज़ोऊ से पूछता है कि मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। तो ज़ोऊ पूछता है, हाँ पूछो। तो शाने बोलता है क्या कि तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है? ज़ोऊ बोलता है नहीं। तो शाने बोलता है कि क्या तुम दूसरों के सामने मेरा बॉयफ्रेंड बनने का प्रिटेंड करोगे? हम दोनों एक कपल की तरह दूसरों के सामने प्रिटेंड कर सकते हैं करके। तो जाओ बड़ा शॉक्ड हो जाता है क्योंकि जाओ को तो वैसे ही शाने से प्यार है, लेकिन शाने को वो अभी तक बता नहीं पाया है। तो वो बोलता है कि हमें प्रिटेंड करना है दूसरों के सामने। तो जो शाने उसे समझाता है कि तुम्हें शालिनी शाली के बॉयफ्रेंड के नाम से प्रिटेंड करना पड़ेगा, मतलब तुम्हें मेरी बहन के बॉयफ्रेंड के नाम से रहना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि मुझे लड़कियों के कपड़े पहनना पसंद है, तो मैंने अपनी बहन को मेरी क्लास में भेज दिया है और उसकी क्लास में मैं लड़कियों के कपड़े पहन के अटेंड करता हूँ, तो इसलिए तुम ऐसा कर सकते हो क्या? और फिर मैं तुम्हारे घर में हर बार आता रहता हूँ, तो इससे किसी को प्रॉब्लम भी नहीं होगी करके।
तो पर जोहू बोलता है कि अ, मैं तुम्हारी इस, अ, से, इस, इसके लिए मैं राज़ी हो सकता हूँ कि मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बन के प्रिटेंड करूँ, लेकिन ऐसा क्यों करना है, तुम्हें लड़कियों के कपड़े पहन के क्यों घूमना है। तो शाने बोलता है कि तुमने इतने सुंदर लॉलिता के कपड़े बनाए हैं, लॉली के कपड़े बनाए हैं, वो कैसे कैसे वेस्ट करने जाने दो, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं ही उन्हें उन कपड़ों को पहनूं और घूमूं। फर्स्ट लव मिल्क टी, ये कॉफ़ी शॉप है जहाँ पर शाने काम करता है और उस वक्त वो किसी को मैसेज कर रहा है कि क्या हम एक साथ डिनर कर सकते हैं क्या। तो जाओ को वो मैसेज पे पूछता है कि क्या तुम्हारे लिए ये सही होगा कि यदि हम हॉट पॉट आज खाएं तो। तो जाओ बोलता है ऑफ कोर्स क्यों नहीं, आज हम हॉट पॉट खा सकते हैं। तो जैसे ही मैं अपने वर्क से, अ, शाने बोलता है कि जब मैं अपने वर्क से फ्री हो जाऊंगा तो मैं शादी के साथ तुम्हारे घर पे आऊँगा सारा सामान लेके और फिर हम हॉट पॉट बनाएंगे। तो जाओ बोलता है ओके डील। तभी वहाँ से एक आवाज़ आती है शाने को कि हमारे पास कुछ कस्टमर्स आए हैं। तो शाने बोलता है ओके मैं आ रहा हूँ करके, और वहाँ से वो एक बॉक्स में से कुछ पेपर्स निकालता है और देखता है। और तभी, अ, दूसरी तरफ जो जोऊ है उसे लगता है कि उसके घर में तो गैस है नहीं, तो वो कैसे खाना बनाएंगे, उनका हॉट पॉट कैसे बनेगा। तो वो एक अच्छा सा बर्नर इलेक्ट्रिक वाला खरीद के लेके आता है और उसे उस बॉक्स से निकालता है। तभी उसे एक, अ, वो सुनाई देती है, अ, क्या कहते हैं, डिंग डिंग करके आवाज़ सुनाई देती है। वो अपने एक स्टोर रूम में जाता है और वहाँ पर जो है वो फेंक फूक के जो रैपर रहता है उसको वापस आता है और वो जाता है और वहाँ पर देखता है कोई और भी आया है जिसने बेल बजा के कहा एक्सक्यूज मी जाओ। तो वो बोलता है आओ शा, शायन घर आ, घर आ गए तुम। अ, तो शाने उसको अपनी ट्विन सिस्टर से मिलवाता है जो शा, शाली है। तो वो बोलती है हेलो जाओ करके। तो जाओ बड़ा कंफ्यूज रहता है कि देखो दोनों भाई बहन एक जैसे दिखते हैं, पर क्यों नहीं वो एक जैसे दिखेंगे, आखिरकार वो तो ट्विंस है ना। तो जाओ की बहन जो शाली है वो बोलती है कि अच्छा तो मेरा बॉयफ्रेंड है जो बहुत हैंडसम दिखता है। तो वो पूछती है जाओ को कि तुम्हारा कौन सा सब्जेक्ट है, तुम्हारी किस सब्जेक्ट में मास्टरी है और कहाँ से हो तुम और तुम्हारा ज़ोडिएक साइन क्या है। तो तभी शाने बोलता है कि तुम सिर्फ उसके नाम के लिए गर्लफ्रेंड हो, कोई सचमुच की गर्लफ्रेंड नहीं हो करके ऐसे अपनी बहन को थोड़ा सा डांट लगाता है।
तभी वो अपनी बहन को बताता है, शाने अपनी बहन को बताता है कि Drama क्लब के जो लोग हैं वो तुम्हें अच्छे से नहीं जानते हैं, तो जब भी तुम बात करना थोड़ा केयरफुल होके बात करना, यदि वो तुमसे कभी मिल जाए और जाओ के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछें तो तुम उसे हैंडल कर देना। वो अपनी बहन के एक छोटे से बाउल में खाना परोसते हुए सारी बातें बताता है। तो उसकी बहन कहती है, शाली जो शाने है उसको कहती है कि यानी तुम कहना चाहते हो कि यदि मुझे कहीं मार्केट में या स्कूल में कॉलेज में यदि जाऊ दिखे तो मुझे उसे अवॉइड करना है। तभी जाऊ बोलता है कि ये कोई ठीक आइडिया नहीं है कि हमें ऐसा करना चाहिए और हमें किसी को बताना चाहिए कि मैं इसका नाम भर का बॉयफ्रेंड हूँ। और शालिनी बोलती है कि क्यों मुझे इसे अवॉइड करना चाहिए। तो तो शाली बोलती है कि यदि कुछ भी हो लेकिन यदि कोई हमें देखता है तो मुझे एक्सो जाओ के साथ में आगे कहीं पे चलना चाहिए करके, मुझे मतलब किसी से ये बात छुपानी नहीं चाहिए कि जाओ मेरा बॉयफ्रेंड है, जबकि वो नाम भर के लिए मेरा बॉयफ्रेंड है। तो जाओ बोलता है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने तो तुम्हारे सारे फ्रेंड्स के नाम और फेसेस को याद कर लिया है, मैं खुद ही अपने हिसाब से इन लोगों को संभाल लूँगा। हाँ, तो शाली बोलती है कि लेकिन तुमने तो सिर्फ उनके फ़ोटोज़ ही देखे हैं, तुम कैसे उनके साथ डील करोगे, तुम असली में तो उन्हें जानते नहीं हो। तो जो बोलते हैं मेरे अपने तरीके हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं कर लूँगा। तो शाली बोलती है कि मैंने अपने दोस्तों को प्रॉमिस किया है कि इस वीकेंड में जो रीयूनियन होगा क्लास में, मैं उसमें अपने बॉयफ्रेंड को लाऊंगी। अब चूंकि मेरा बॉयफ्रेंड जाऊ को तुमने बना दिया है तो जाऊ को ही मुझे अपने साथ ले जाना पड़ेगा। तो शाने बोलता है कि कोई एक्सक्यूज़ बना देते हैं जिससे कि जाऊ को नहीं जाना पड़े और कुछ प्रॉब्लम भी नहीं होगी, कुछ छुपाना नहीं भी पड़ेगा किसी से। तभी वो बोलता है, जाओ बोलता है कि नहीं मैं चला जाऊंगा, नहीं तो लोग सोचेंगे कि ये सब झूठी बातें हैं और मैं भी इस बहाने दूसरों को मिल लूँगा। तो शालिनी बड़ी खुश हो जाती है और बोलती है क्या तुम सच में चलोगे? तभी शानी बोलता है कि जाओ तुम्हें ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये सब रहने दो। तो जाओ बोलता है कि नहीं it's okay, ये ठीक है, शाली के फ्रेंड्स को भी मैं मिल लूँगा और उनके साथ थोड़ा टाइम भी बिता लूँगा, तो ये सब ठीक ही है। तो शानी बहुत खुश हो जाती है और बोलती है हाँ हाँ ये सही बात है, ठीक है, फिर ये डिसाइडेड है कि हम रीयूनियन पर साथ जाएंगे और हम एक दूसरे को एक साथ लेके जाएंगे। बाद में शैली चली जाती है उनके घर से, जाओ के घर से चली जाती है और इस वक्त उनके यहाँ पर दस बज रहा होता है, काफ़ी लेट हो चुका होता है, तो वो चली जाती है।
तो शाने बोलता है कि जाओ तुम चाहते तो मना भी कर सकते थे जाने के लिए करके। तो जाओ एक हल्का सा हम करके आ भरता है। तभी शाने बोलता है यदि तुम्हें वहाँ कुछ बुरा लग जाए, कोई कुछ ऐसा कह दे जिससे तुम्हें हर्ट हो जाए, तो तुम्हें अपने आप को रोकने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें जो मन में आया तुम वो बोल सकते हो, तुम किसी को अपना एडवांटेज मत लेने देना। तो जो बोलता है कि तुम्हें ऐसा लगता है कि कोई भी मुझे बुली कर सकता है और कोई भी मुझे कुछ भी बोल सकता है। तो शाने बोलता है कि ये जो जब समस्या खड़ी हुई है, ये सारी समस्या मेरी वजह से खड़ी हुई है, क्योंकि मैंने ही तुम्हें कहा था कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन के प्रिटेंड करने के लिए मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनूंगा और हम एक कपल जैसा प्रिटेंड करेंगे करके। और जो शाली है मेरी बहन, वो एक बहुत ही चुलबुली सी लड़की है, उसे हर चीज़ में इंटरेस्ट लगता है। तो जोगू बोलता है कि तुम क्यों नहीं मेरे साथ चलते फिर, हमको सिर्फ एक साथ थोड़ी देर बैठना ही तो पड़ेगा वहां पर, किसी को क्या पता चलेगा कि तुम कौन हो करके। तो शाने बोलता है कि हाँ वहाँ लेकिन सारी लड़कियां होंगी, क्या करेंगे। तो फिर सोचता है कि ये भी ठीक है, इतनी सारी लड़कियां आएगी तो मज़ा आएगा बात करने में। तो जाओ का जो है वो मूड थोड़ा ख़राब हो जाता है। तो जाओ पूछता है कि तुम फिर से आज रात को जाना चाहते हो, तुम क्या यहाँ नहीं रुकोगे? तो जाओ बोलता है कि क्यों ना तुम यहीं रुक जाओ, आज ही तो हमने एक दूसरे को एक क्यू क्यू ऐप पे ऐड किया है और आज ही तो हम अच्छे दोस्त बने हैं करके। और फिर अभी हमने कपल बनने का भी निश्चय ले लिया है कि दूसरों को हमें कपल बन के दिखाना है, प्रिटेंड करना है, तो हमें बहुत सारी चीज़ों की रिहर्सल भी करनी पड़ेगी। तो शाने बोलता है नहीं नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, ये सब कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, और दूसरों के सामने हमें सिर्फ कपल की तरह प्रिटेंड ही तो करना है, मैं तो लड़कियों के क्लोथ्स पहन के आऊँगा तो इसमें कोई प्रॉब्लम होगी नहीं करके। तो जो सोचता है कि ये यदि इम्पोर्टेंट नहीं है तो क्या इम्पोर्टेंट है, पर वो ये बात कैसे शाने को मुंह के ऊपर बोल सकता है। तो तो जो पूछता है फिर क्या इम्पोर्टेंट है। तो शाने बहुत एक्साइटेड होता है और बोलता है सिर्फ ललिता के कपड़े ही इम्पोर्टेंट है और कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। फिर उसके बाद शाने बोलता है कि चलो ललिता के कपड़ों को भूलो और चल के मेरे साथ घर साफ करते हैं और फिर हम जल्दी ही ये चले भी जाएंगे यहाँ से।
तभी शाने सोच रहा होता है कि इस घर में काम करना ज़्यादा अच्छा है बनिस्बत कि मेरे हॉस्टल के रूम में काम करना। तो जाओ बोलता है सच में? तो बोलता है हाँ, क्योंकि जो हैंडसम बॉयज़ हैं वो जेंटल होते हैं और बहुत सारे बॉयज़ जो हैं वो दूसरे बॉयज़ को भी लाइक करते हैं और बहुत गंदगी फैलाते हैं, तो हमारे हॉस्टल को साफ़ करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और फिर मज़े की बात तो यह है कि अब मैं वापस अपने हॉस्टल में भी नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ रुकूंगा। तो जाओ बड़ा खुश हो जाता है, उसे बहुत शर्म आती है, वो बोलता है तो यानी कि तुम आज रात कहीं नहीं जा रहे हो और तुम यहीं रुक रहे हो करके। और शाने अपने मन में सोच रहा होता है कि मैं फिर से कैसे ज़ोऊ के घर में रुक गया, मुझे ऐसे उसके घर में नहीं रुकना चाहिए था करके। शाने का हॉस्टल जहाँ पर शाने रहता है वहाँ पर काफ़ी सारे और भी लड़के रहते हैं और वो बोलते हैं कि क्या हुआ, अभी तक शाने नहीं आया, क्यों नहीं आया? उसने नहीं कहा था कि आज रात को वो अपनी, अपने हॉस्टल में वापस आ जाएगा और हमारे साथ रहेगा और ऊपर से कल हमारी क्लास भी है। तो उसका दूसरा दोस्त बोलता है कि मैं एक काम करता हूँ, उसे एक फ़ोन लगा के देखता हूँ कि वो कहाँ है और दरवाज़ा खुला छोड़ देते हैं उसके लिए, यदि वो आएगा तो आएगा। तो शाने को, शाने को फ़ोन लगाता है उसका दोस्त और उसका शाने का फ़ोन बजता रहता है। तभी ज़ोऊ देखता है कि शाने का फ़ोन बज रहा है और वो शाने का फ़ोन उठाता है और बोलता है हु इज़ दिस, किसका फ़ोन आ रहा है। तो अभी वो जाता है, बाहर निकलता है और देखता है और शाने को कहता है कि शाने तुम्हारा फ़ोन आ रहा है। लेकिन तभी वो देखता है कि शाने घर की साफ सफाई करते हुए गुड़िया को साफ करते करते खड़े खड़े ही सो गया है। शायद वो बहुत थक गया होगा इसलिए वो खड़े खड़े सो गया होगा। तभी वो शाने को बिस्तर पे लिटाता है और तब भी शाने का फ़ोन बजता रहता है। तो शाने बोलते हैं कितनी आवाज़ आ रही है, इसे आ, कितना उसे नींद में मतलब वो आवाज़ें सुनाई दे रही है और वो करवट बदलता है और जब वो करवट बदलता है तो वो ज़ाहू की बाहों में सो रहा होता है। उसने ज़ाहू को पकड़ के रखा होता है। उसे लगता है कि जैसे उसने किसी को पकड़ा है तो वो अचानक अपनी नींद में से उठ जाता है और देखता है कि ज़ाऊ उसके साथ बिस्तर पे सो रहा है। फिर वो सोचता है कि वो ज़ाऊ उसके साथ बिस्तर पे क्यों सो रहा है। तभी उसे याद आता है कि लास्ट नाइट उसने ज़ाऊ को हग किया था और दोनों एक साथ सो गए थे लास्ट नाइट। उन दोनों ने बहुत अपने एक दूसरे को टाइटली हग किया हुआ था।
तभी वो पूछता है कि देखो कितनी शर्म की बात है कि मैं तुम्हारे साथ सो गया। हाँ, तब वो उठता है और बोलता है मैं जाता हूँ, जाके जल्दी से अपने आप को नहा धो के बाहर निकालता हूँ। तो जो बोलता है आज थर्सडे है। और जब वो आता है तो उसको बोलता है कि क्या तुम मुझे अपने क्लास का शेड्यूल बता सकते हो क्या? तो शाने बड़ा शौक हो जाता है कि क्लास का शेड्यूल क्यों चाहिए। तो फिर भी वो बोलता है कि ठीक है, मैं तुम्हें अपने क्लास का शेड्यूल भेज देता हूँ। और क्या कहते हैं, वो बोलता है कि इस, इस, इस हफ्ते मेरे बहुत सारे क्लासेस हैं, लेकिन मैं फिर भी अपना क्लास का शेड्यूल तुम्हें भेज देता हूँ और हो सकता है इस बार मैं मिल ना सकूँ। तो जाओ बोलता है क्या तुम एक्टिविटी रूम में भी नहीं आओगे क्या? तो वो शाने बोलता है कि शायद मैं फ्राइडे को एक्टिविटी रूम में आ सकता हूँ। तो फ्राइडे नाइट आ जाती है और Drama क्लब की एक्टिविटी के रूम में वो जाता है, जाओ जाता है, लेकिन देखता है कि वहाँ पर जाके वो देखता है कि शाने किधर है। तभी उसको दिखाई देता है कि डिपार्टमेंट में एक आ, वो है जहाँ पर सोशल गैदरिंग हुई हुई है और एक लड़का उसको बोलता है कि अपने डिपार्टमेंट में, कॉस्ट्यूम डिपार्टमेंट में सोशल गैदरिंग है करके। तो जाओ को भी वो बुलाता है। तो जाओ बोलता है कि डायरेक्टर मैं नहीं आ पाऊँगा, मेरी डेट है करके। तो डायरेक्टर बोलता है जिन लड़कों के पास लड़कियां होती हैं वो थोड़ा डिफरेंट से ही होते हैं, उन्हें कहाँ पार्टी वार्टी में आना होता है। क्या तुम्हें फूली ने बताया कि उसने शाने को देखा? तो जो बोलता है नहीं। तभी जो का फ़ोन बजने लगता है और वो बोलता है कि मुझे ये फ़ोन उठाना ज़रूरी है और कह के वो अपने डायरेक्टर को छोड़ के थोड़ा दूर चले जाता है। फ़ोन किसी और का नहीं, शायन का ही होता है। डायरेक्टर सोच रहा होता है कि क्या ये और शायन एक दूसरे के पहले से क्लोज हैं क्या? तो शाने बोलता है कि जाओ जिस पार्टी के बारे में मेरी बहन बात कर रही थी, वो पार्टी जो पिछले हफ्ते होने वाली थी वो अब आज हो रही है रात को, यदि तुम फ्री हो तो क्या तुम आ सकते हो क्या करके वो जोऊ से पूछता है। और वहाँ पर दूसरी तरफ जो जोऊ जोऊ जो सोच रहा होता है कि क्या करना है, और वो तुरंत हाँ कह देता है कि ठीक है, यदि आज ही पार्टी है तो मैं फ्री है, मैं आ सकता हूँ। और शाने के पीछे उसकी बहन और उसकी बहन की सारी सहेलियां बैठी होती है और बड़ी एक्साइटेड होती है। वो अपनी और शाने की बहन को पूछती है मैंने सुना है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड बहुत हैंडसम है, कैसा दिखता है करके। तो उसके बाद जो क्या है कि तो वो जाऊ आता है फ़ोन रख के और उसकी फ्रेंड्स को बताता है कि जाऊ जो है वो मेरा भी फ्रेंड है करके। जाऊ आ जाता है उस पार्टी में और बैठता है और सभी को हेलो बोलता है, लेकिन सबको बड़ा अजीब लगता है क्योंकि उन्होंने पहले इसे देखा नहीं होता है। तो उसकी सहेलियां बोलती है कि शाली और शाने दोनों एक जैसे ही दिखते हैं, तो तुम कैसे पहचानते हो कि कौन शाने है कौन शाली है? तो बोलता है कभी कभी मैं पहचानने में गलती कर देता हूँ करके। तो लड़कियां हंसती और बोलती हैं कि यदि शाने लड़कियों के कपड़े पहनेगा तो हमें तो ज़रूर ऐसा लगेगा कि शाने जो है वो शाली है करके। तभी शाने बोलता है कि मैं इतना बड़ा आदमी हूँ, मैं कैसे किसी लड़कियों के कपड़े पहनूंगा, मैं कभी भी किसी लड़की के कपड़े नहीं पहनूंगा और ना ही मैं कोई परवर्ट हूँ जो मैं किसी लड़की के कपड़े पहनूंगा। तभी एक लड़की बोलती है तुम परवर्ट क्यों बोल रहे हो? तो और इसमें क्या गलत है यदि कोई लड़का किसी लड़की के कपड़े पहने तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है करके उस, उसकी बहन की सहेलियां ऐसा बोलती हैं। जो लड़के होते हैं वो लड़कियों के क्लॉथ में बहुत ही क्यूट दिखते हैं। तो शाने सोचता है कि अब मैं क्या कहूँ, तो वो उनसे माफ़ी मांग लेता है और बोलता है कि हाँ शायद मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। तो उनमें से एक लड़की बोलती है कि मेरा जो एक भाई है वो क्रॉस ड्रेसर था, वो बड़ा क्यूट लगता है लड़कियों के ड्रेस में। तभी एक लड़की बोलती है कि तुम्हारा भाई जो है शाली वो बहुत ही क्यूट है, शाने काफ़ी क्यूट दिखता है। तो जाओ जो होता है वो बड़ा मन के अंदर दुखी हो जाता है और उसे लगता है कि जो शाने हैं वो भी यहाँ पर इस पार्टी में इसलिए आया है क्योंकि उसे लड़कियों को ही मिलना, उन्हें लड़कियों से ही गॉसिप करनी है इसलिए आया होगा। और उसके हाथ में जो वाइन ग्लास होता है वो टूट जाता है। तो एक लड़की बोलती है कि अरे जाओ तुम्हारे हाथ में जो वाइन ग्लास है वो टूट गया है। सभी लड़कियां जो पार्टी में आई होती हैं, जो शालिनी की फ्रेंड होती हैं, वो बोलती हैं जाऊ को कि जाऊ तुमने हमें अभी तक नहीं बताया कि तुम शालिनी और शाने में कैसे डिफरेंस करते हो, तुम्हें कैसे पता चलता है कि कौन शालिनी है कौन शाने है करके। और मैंने ये भी सुना है कि तुम जो कपड़े हो वो बिल्कुल एकदम एक्यूरेट मेज़र के बनाते हो, तो तुम्हें कैसे पता चलता है कि किसका रेगुलर साइज़ है? तो जाऊ बोलता है इसमें कौन सी बड़ी बात है, जो दोनों हैं वो दोनों ही सेम हाइट के हैं, शाने और शालिनी जो है वो दोनों सेम हाइट के, तो इससे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ उन्नीस बीस का ही अंतर है, इसलिए मैं उनके कपड़े आसानी से बना लेता हूँ।
तभी और फिर मेरी फीलिंग से भी मुझे पता चलता है। जो शाने जो है वो ज़्यादा क्यूट है, इसलिए वो आसानी से मुझे पहचान में आ जाता है। तो लड़कियां बोलती हैं क्या तुम्हें कुछ गलतफहमी हुई है, लेकिन वो अपनी में बातें करती बोलती है कि कुछ भी हो लेकिन जाओ की स्माइल जो है वो बहुत क्यूट है। हमें तो लगा था कि वो नेचर से बड़ा ही कोल्ड होगा और गुस्से वाला इंसान होगा। तभी शाने सोचता है कि ये तो बड़ी देर हो गई है, नहीं तो मैं ये ग्रुप छोड़ देता, क्योंकि उसे अपने दोस्त के जवाब पे बड़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही होती है। तभी शाने बोल शाने बोलता है कि जाओ तुम कैसे सबके सामने सच्चाई बता सकते हो कि मैं क्यूट हूँ करके। तो जाओ बोलता है कि मेरा ये कोई मतलब नहीं था। तभी जाओ की बहन शानी बोलती है कि मुझे ऐसा कम क्लमजी बॉयफ्रेंड नहीं चाहिए जिसे कुछ भी अकल नहीं होती है। तो फिर बोलती है कि शाने बोलता है कि ठीक है ठीक है शानी तुम गुस्सा मत हो, क्यों ना मैं तुम्हारे लिए डिनर अरेंज करूँ, सो तुम ज़्यादा गुस्सा मत हो। जाओ बोलता है कि तुम क्यों डिनर अरेंज करोगे, मैं करता हूँ डिनर अरेंज। तो शाने बोलता है कि तुम क्यों करोगे, ये सब जो हुआ है उसके पीछे मेरा हाथ था, मेरी वजह से ये सब हुआ है, तो मैं अरेंज करूँगा। शालिनी इन दोनों का मुंह देखती है और सोचती है कि मुझसे चले जाना चाहिए। तो वो कहती है कि एक काम करते हैं, मैं चलती हूँ, काफ़ी लेट हो गया है, मैं अपने हॉस्टल जा रही हूँ, फिर किसी दिन हम खाना खाने जाएंगे। ऐसा कह के वो इन दोनों लड़कों को छोड़ के भाग जाती है। तभी शा शाने बोलता है कि मेरी जो सिस्टर है वो फ्रेंड्स बनाने में बहुत अच्छी है, और ये भी बोलता है कि मुझे और उसकी फ्रेंड से बात करने में भी बहुत अच्छा लगा। तभी जाओ पूछता है कि शाने क्या तुम्हें लड़कियां पसंद है। शाने बड़ा शॉक्ड हो जाता है और पूछता है तुम्हारा क्या मतलब है। तो जाओ बोलता है कि तुम यहाँ पर आज इसलिए नहीं आए क्योंकि तुम यहाँ लड़कियों के साथ बात करना चाहते थे और पार्टी को एंजॉय करना चाहते थे। तो शाने बोलता है मैं इसलिए आया क्योंकि तुम आने वाले थे, तुम्हें ही तो मिलवाना था मेरी बहन को अपने सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड को। तो फिर बोलता है लेकिन तुम जाओ बोलता है कि तुमने तो उन लड़कियों से बहुत ज़्यादा बात करी, इतनी बात तो तुम मेरे से नहीं करते कभी भी। तभी वो बोलता है, जाओ सोचता है कि शायद मैं ही तुमसे ठीक से बात नहीं कर पाता हूँ। तभी शाने जाओ के हाथ को पकड़ता है और बोलता है कि मैं थोड़ा सा ट्विस्टेड हूँ और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, तो कई बार मैं कुछ चीज़ें ऐसी बोल जाता हूँ जिससे दूसरों को बुरी लग जाती है। यदि मैंने तुम्हें कुछ ऐसा बोल दिया हो जिससे तुम अपसेट हो गए हो तो उसके लिए सॉरी, और तुम मुझे लेक्चर भी दे सकते हो यदि मैंने कुछ गलत किया हो तो, इवन तुम मुझे मार भी सकते हो, पर तुम मुझे धीरे से मारना नहीं तो बहुत ज़ोर से लगेगी।
तो जाओ बोलता है कि मुझे ऐसा कुछ नहीं करना है, लेकिन इसके बदले में मैं तुमसे कुछ और पूछना चाहता हूँ। तो शाने उसकी तरफ देखता है और देखता है कि उसके पास एक बनी वाला नाइट गाउन है और वो बोलता है ये नाइट गाउन नहीं है, वो अपने आप को उस गाउन के अंदर इमेजिन करता है, बोलता है ये थोड़ा शॉर्ट नहीं है। तो जावा बोलता है कि तुम्हारे पैर जो हैं वो बहुत सुंदर हैं और इसे कवर करना मतलब लंबी ड्रेसेस पहनने से कोई फ़ायदा नहीं है, तुम्हें अपने पैरों को ज़्यादा दिखाना चाहिए। तो शाने बोलता है सच में? तो जाओ बोलता है यदि ये ड्रेस तुम्हें पसंद है तो मैं तुम्हें दे सकता हूँ। शाने तुरंत बोलता है नहीं नहीं, तुमने वैसे ही मुझे अपने प्लेस में रहने दिया है, अब यदि मैं तुम्हारी चीज़ें भी ले लूँगा तो ये तो बड़ी गलत बात हो जाएगी करके। तो शाने बोलता है कि सिर्फ तुम ही हो ऐसे इंसान हो जो मेरे बनाए हुए कपड़े पहन सकता है और कोई भी मेरे बनाए हुए कपड़े नहीं पहन सकता है। ये तभी शाने पूछता है कि यदि मैंने कभी तुम्हारी ड्रेसेस नहीं पहनी होती तो क्या ये ड्रेसेस हमेशा ही तुम्हारे स्टूडियो में पड़ी रहती क्या? तो जाओ थोड़ी देर सोचता है और फिर बोलता है हाँ शायद ये यहीं मेरे स्टूडियो में पड़ी रहती। तभी शाने बोलता है तुम्हें लॉलिता क्लॉथ्स क्यों बनाना पसंद है? तो जाओ बताता है कि जब मैं छोटा था मुझे तभी से सुंदर चीज़ों को कलेक्ट करके रखने का बहुत मन करता था, तो मैं हमेशा उनको सीक्रेटली अपने पास छुपा के कहीं रख देता था। पर हमेशा से वो चीज़ें इतनी क्यूट थी लेकिन वो कुछ बोलने वाली चीज़ें नहीं थी, तो ये थोड़ा अजीब होता था। लेकिन जब मैं दस साल का था तब मैं एक बहुत प्यारी सी लड़की से एक बहुत ही खूबसूरत लॉलिता ड्रेस में मिला था और उसने कहा, हम्म, उसने कहा, तो शाने बड़ी क्यूरियोसिटी से सुनता है और पूछता है कि क्या कहा उस लड़की ने तुमसे? तो जाओ बोलता है कि मैं उसी आदमी से शादी करूंगी जो मेरे लिए ड्रेसेस बनाएगा। तो जाओ बोलता है कि मैं ड्रेसेस बनाना सीख सकता हूँ। शानी का दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा होता है, थम थम करके आवाज़ आ रही होती है, क्योंकि उसे याद याद आता है कि वो जो छोटी सी लड़की से मिला था दस साल पहले वो कोई और नहीं, वो खुद ही था जो लड़कियों की ड्रेस पहन के एक जगह पे बैठा हुआ था। तो जाओ बोलता है कि उस हादसे के बाद मैंने लड़कियों के कपड़े लॉलिता बनाना सीखा और मुझे लॉलिता के कपड़ों से प्यार हो गया।
लेकिन अब बात यह है कि मैं भूल चुका हूँ कि वो लड़की कैसी दिखती थी जिससे मैं दस साल पहले मिला था, जो कि ललिता के कपड़े में थी। तो जाओ पूछता है कि शाने, क्या तुम्हें भी ललिता के कपड़े पहनना पसंद है? क्या तुम बचपन में भी ललिता के कपड़े पहनते थे? तो शाने थोड़ा सा शर्मा जाए जाता है और पूछता है, क्या तुमने कभी उस लड़की को ढूँढने की कोशिश की? तो राहुल बोलता है कि मैंने जब पहली बार पहली ड्रेस बनाई थी तो मुझे एक महीना लगा था इस ड्रेस को बनाने के लिए। फिर जब मैं उसे ढूँढने गया तो वो मुझे मिली ही नहीं, तो मैंने फिर उसे ढूंढना बंद कर दिया। तो शाने बोलता है कि लेकिन तुम शायद उसको अभी भी ढूंढ सकते हो। तो जाओ बोलता है कि चाहे मैं कितनी भी ड्रेसेस बना लूँ, लेकिन वो ड्रेसेस शायद उतनी क्यूट नहीं होगी जितनी कि वो लड़की थी। मैं उसे शर्मिंदा नहीं करना चाहता अपने इस तरह के कपड़े देख के, क्या पता उसे मेरे कपड़े ना पसंद आ जाए, ना आए। तो शाने सोचता है कि ये तो मैंने ऐसे ही उससे बोल दिया था उस टाइम पे कि जो आदमी मेरे लिए कपड़े बनाएगा मैं उसी आदमी से शादी करूँगा। मुझे नहीं पता था कि जाओ इस चीज़ को सीरियसली ले लेगा। तो बोलता है, शाने बोलता है, यदि यदि तुम इस ड्रेस के साथ उसके पास गए होते तो शायद वो तुमसे शादी करने के लिए तैयार हो जाती करके। मैं यहाँ पर बता दूँ कि जो शाने है वो लड़का है और उसे लड़कियों के ड्रेस पहनना पसंद है और ज़ोऊ भी एक लड़का है, लेकिन ज़ोऊ और शाने एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन उन दोनों ने अभी तक एक दूसरे को ये बात बताई नहीं है।